नमस्कार किसान साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से malva ki kheti यूट्यूब चैनल पे। आज का वीडियो उन किसान भाइयों के लिए है जिन्होंने लहसुन का स्टॉक रखा हुआ है भविष्य में अच्छा भाव लेने के लिए। किसान साथियों, जैसा कि आपको पता है कि इस बार जो लास्ट कंडीशन में लहसुन था उसमें काफ़ी ज़्यादा मात्रा में भयंकर रोग आए थे, जिसके कारण कि लहसुन की क्वालिटी भी बहुत जगह पे बिगड़ चुकी थी। हालांकि जिन भाइयों ने रोग को शुरुआती अवस्था में कंट्रोल कर लिया था उनकी फसल अच्छी बची हुई थी। किसान साथियों, जैसा कि अभी आप लहसुन का बाज़ार भाव देख रहे हैं, इस हिसाब से भी देखें तो भी आगे भविष्य में भाव बढ़ने की पूरी उम्मीद है। और इस समय कुछ किसान भाइयों के जो लहसुन का स्टॉक है उसमें कुछ शिकायतें आ रही हैं कि लहसुन की जो गांठें हैं वो ख़राब हो रही हैं, वो बिखर रही हैं, दाखिली होती जा रही है और काली पड़ती जा रही है। तो किसान साथियों, जैसा कि मैं आपको हमेशा बताते आया हूँ, कभी भी मॉल का जो स्टॉक करना है आपको तो वो अच्छी तरह से सुखा कर करना है और जो रोगग्रस्त माल है उसका स्टॉक कभी नहीं करना है, अन्यथा वो कभी भी ख़राब हो सकता है। उसका जो जीवन काल होता है वो कम होता है। यदि आपने भी लहसुन का स्टॉक रख रखा है तो कृपया आप उसमें एक से दो कट्टे खाली करके देखें और उसमें कितना परसेंट ख़राब हो रहा है उस आधार पर आपको उसका सेल करने का निर्णय लेना है। यदि आपका माल ख़राब नहीं हो रहा है तो आप उसे रख सकते हैं। और लहसुन का स्टोर रखने के लिए किसान साथियों हवादार स्थान का चुनाव अभी करें। गर्मी का मौसम है, लेकिन बरसात के लिए आपको थोड़ी सावधानी रखनी पड़ेगी। बरसात में लहसुन का स्टॉक रखते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी है, इसके लिए मैंने पहले से ही एक वीडियो बना रखा है, लेकिन कुछ किसान साथियों को शायद मालूम न हो। तो अभी का जो सीज़न है किसान साथियों, जो मई का महीना चल रहा है और आगे जो आग, आगामी सीज़न के लिए भी किसान भाइयों को बीज रखना है, साथ ही आगामी सीज़न में भाव बढ़ने की भी उम्मीद है। तो किसान भाइयों, आप अभी से अपने माल का स्टॉक चेक कर लें। यदि उसमें लहसुन ज़्यादा मात्रा में ख़राब हो रहा है तो आप उसे सेल कर लें, और यदि बहुत ही कम मात्रा में है, दो से चार पाँच परसेंट, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, इतना थोड़ा बहुत हो जाता है, क्योंकि कुछ जो गांठें हम निकालते हैं खेतों से वो कुछ कच्ची अवस्था में रह जाती है, क्योंकि पौधों का अंकुरण आगे पीछे होता है, जिसके कारण दो चार पाँच परसेंट नुकसान हो सकता है। लेकिन इससे अधिक मात्रा में यदि आपके लहसुन की गांठों की जो कलियाँ बिखर रही है या जो ख़राब हो रही हैं, काली पड़ रही हैं जो गांठें, तो आप उस लहसुन को निकाल ही दे तो मेरे हिसाब से अच्छा है, क्योंकि वो आगे ज़्यादा टिकने वाला है नहीं। वही बात करें किसान साथियों, जिन किसान भाइयों के लहसुन का जो स्टॉक है उसमें इस प्रकार की शिकायत नहीं आ रही है, तो भी वो अपने माल की एक बार उल्टा पलटी कर दें, जो नीचे का कट्टा है वो ऊपर रख दें, ऊपर का कट्टा नीचे रख दें। हर दो लाइनों के बीच में थोड़ी थोड़ी डेढ़ दो फीट की गलियाँ छोड़े किसान साथियों, जिससे कि आपके जो लहसुन है उसमें हवा का प्रवाह होता रहे और लहसुन की जो बोरियां हैं उनको हवा मिलती रहे, जिससे कि आपकी जो कमाई गई फसल है वो ख़राब न हो। किसान साथियों, निश्चित रूप से आगे भविष्य अच्छा रहने वाला है, ऐसा पूरी उम्मीद है। और आपको समय समय पर इसकी देखरेख करता रहना है। आपको फिर पंद्रह बीस दिन के बाद फिर से आपको अपना माल चेक करना है और इस प्रकार की शिकायत आ रही है तो आपको माल को सेल कर देना है। किसान साथियों, ज़्यादा लाभ कमाने के चक्कर में आप यदि ख़राब माल का स्टॉक करते हैं तो आगे चलकर आपको बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है। तो मेरा आपसे निवेदन है कि आप अपनी जो स्टॉक है लहसुन का उसको चेक करते रहें और उसमें जो ख़राब माल है उसको निकाल कर बेच देवें। सबसे बढ़िया तरीका है किसान साथियों, जब भी आप ख़राब होने लगेगा माल तो आप लहसुन के कट्टे के पास जगह जब ज़ोर से श्वास खींचेंगे तो आपको एक विशेष प्रकार की गंध नाक में महसूस होगी, जिसके कारण आपको पता चल जाएगा कि हाँ, इस कट्टे में माल ख़राब होने लगा है। किसान साथियों, ये एक अनुभव की चीज़ है और अनुभव से ही सीखी जा सकती है, क्योंकि कोई ऐसा तरीका तो नहीं है कि सभी किसान भाई इसका परीक्षण कर लें, लेकिन इतने भी अनुभवी लोग हैं कि सौ कट्टे माल में एक कट्टा ख़राब भी रख दिया जाए तो भी वो उस ख़राब कट्टे को सूंघ कर निकाल लेते हैं। तो किसान साथियों, आज की वीडियो में इतनी जानकारी थी कि आप अपने माल का परीक्षण करते रहें, ख़राब माल निकाल देवे और अल्टा पलटी एक बार अपने लहसुन की बोरियों की ज़रूर कर देवे, हवादार स्थान का अच्छा प्रबंध करें। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय जवान, जय।